आज मैं आपको एक हेर मास्क उदाने वाली हूँ जिसे अप्लाइ करके आपने बालों की ड्राइनेस और फ्रीजिनेस खतम कर सकते हैं और अपने बालों को डीप टी कंडिशन कर सकते हैं आपको कोई महिंगी क्रीम खरीदने के जरूरत नहीं है मार्केट से आप इस मास्क को घर पर ही बना सकते हैं तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो इस हेर मास्क को बनाने के लिए हमें चाहिए बटर, ऐलोवरा जेल, एंड कैस्टर रॉयल जब भी आप अलोवरा जेल लें तो आप देख लिया करें के वो जेल ग्रीन कलर करना हो तो यह तीन चीज़े तो मेंडेटरी हैं लाजमी होनी चाहिए आपके पास उसके लावा अगर आपके पास और आपके पास और तो आप और यहां पे एक्स्ट्रा वर्जिन और प्रे अगर आप के वाइने यहां पर तौ शिमें डुनगी यहां पैस और आप के यहां पर यहां पर यहां पर यूज करोँगी आपично respects करेंटरी कुंके और ओलली किुक्ट विडियो पर बनाना चिकल रही था इंग्यों तो थाओं एसको यहां पर यूज करोंगी में यहां पर करूंगी olive oil क्योंकि गर्मी आ जाएंगी तो olive oil के use कम हो जाएगा इसलिए में अभी olive oil use करूंगी अब मेरे पास है butter, aloe vera gel, castor oil and olive oil तो मैंने या लिया है one tablespoon of butter ये room temperature पर है अगर आपके बाल बहुत जाता dry है तो आप two tablespoons लेंगे और इसमें मैं add करूंगी तकरीबन two tablespoons भरके aloe vera gel अब इसमें आप एड करेंगे one tablespoon of castor oil और one tablespoon ही आप इसमें olive oil add करेंगे अच्छा butter अगर आप ले रहे हैं तो आप unsalted लीजाएगा मेरे पास इस वक्त salted available था तो मैंने वही ले लिया लेकिन अगर आपके बस option हो तो आप unsalted लीजेगा आप में तमाम चीज़ों की quantity डबल कर सकते हैं according to your hair length and volume यहां मुझे अपना मास्क थोड़ा कम लग रहा है तो मैं इसमें one tablespoon aloe vera gel और add कर रही हूँ तो यह मास्क अप पूरी ज़ा से ready है बालो पर apply होने के लिए आपको इस मास्क को अपने पूरे बालो पर रखाना है from root to tip और उसके बाद आप शावर कैप पहले और शावर कैप के उपर से आपको hair dry करना है ताके आपके बालों को heat मिले और यह मास्क आपके बालों में deeply penetrate करें अगर आपके पास shower cap नहीं है तो आप एक टावल लें उससे hot water में dip करें और अपने बालों को wrap कर लें इससे भी आपको बालों को heat मिलेगी इस मास्क को आप एक दर गंड़ा करने के बाद wash कर सकते हैं और shampoo करने के बाद आपको conditioner apply नहीं करना है प्योंके आपने बालों को deeply condition कर रहे हैं इस मास्क के जरीए और आपको ऐसे ही बहुत च्छावज़र मिल जाएगा So guys that's it for today's video, अगर वीडियो अच्छे लगे तो like जरू कर दीजेगा और प्लीज चैनल को subscribe करें और साथ में बाल इकन को प्रेस करते हैं ताकि मेरी आने वाली तमाम न्यों वीडियो की notification आपको मिल सके तो मिलती हो अपसा नेक्स वीडियो में विद अधर एक्साइटिंग टॉपिक, दिलन टे केर और स्टे बीटिफॉ